एक बड़ी खबर राची से बड़ी खबर है पुलिस ने तीन आरोपिएंगों को गिरपतार किया है कल्लू लामा के नाम पर रंगदारी मांगने का उन पर आरोप लगा है बर्यातु इलाके में अज़़ सिंह से मांगे गए थी 10 लाह के रंगदारी और कल्लू लामा के नाम से ये रंगदारी की मांगी गए थी जिसके बाद पुलिस ने तीन लोगों को इस मामले में गिरपतार किया है बर्यातो इलाकी में अजर सिंग से रंगदारी मांगे गेती इसके बाद ये मामला पुलिस के पास पहुँचा पुलिस दे कारवाई की और टीन लोगों को गिरपतार किया 27 जुलाई को हम लोगों को ये सूचना जी गई कि इदर खातों के रहने वाले पाजर सिंग उनको जो कुख्यात अपरादी मृतक अभी कालू लामा उसके भाई के नाम से धंकी दी गई है और दस लाख रुपे की मांग की गई है उसके बाद उनके द्वारा एफायार दरश कराया गया और हम लोगों को जो भी सूचना उनके द्वारा जी गई थी उसके बेसिस पे हम लोगों इन्वेस्टिकेशन शुरू किया और उसके बाद हमने कल तीन व्यक्तियों को गिरफतार किया है इनका नाम अजय कुमार, मनुरंजन कुमार सिंग और दीपक कुमार है इसमें से दीपक कुमार सिंग ये प्लान बनाने में सबसे आगे थे और ये इसके द्वारा जो हमारे व्यक्तिन है वादी उनके घर में भी कुछ समान दिया जादा ये कुट्टीस हो हम लोग कहते हैं भूसा वो दे निकले जाया करता थे तो उसके मन में आया है कि ये एक धनात्वे आदमी है इसके साथ इस तरह का कोई काम किया जा सकता है सच है तो दिखेगा